Hello everyone, welcome back to my channel और मैं हूं निधि। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीट या फिर हेयर रिमूवल क्रीम्स के बारे में to remove vaginal hair during pregnancy. मैंने भी इसके ऊपर तीन चार वीडियोस बनाए हुए हैं ऑलरेडी कि आपको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, कौन सा मेथड बेस्ट होता है टू रिमूव वेजाइनल हेयर, मेरा प्रेफर्ड मेथड, सारी चीज़ें मैं वीडियो में बता चुकी हूँ। आप वो प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखिएगा, सारे लिंक्स जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस ये आ रहे थे कि क्या हम वीट यूज़ कर सकते हैं, वीट हेयर रिमूवल क्रीम एक ब्रांड है बेसिकली वीट। तो आ, मैं सब मानती हूँ कि वीट का मतलब सब लोग यही पूछना चाहते हैं कि हेयर रिमूवल क्रीम्स जो है वो हम यूज़ कर सकते हैं या नहीं, सेफ़ है या नहीं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी या बिफोर डिलीवरी यूज़ करने के लिए। तो यहाँ पर हम उसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे, क्या प्रिकॉशंस रखने चाहिए, यूज़ करना चाहिए या नहीं, या कितना इफेक्टिव है और क्या इसके साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। So without further ado let's get started. आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगी कि मेरा एक व्लॉग चैनल भी है जहाँ पर मैं डे टू डे बेसिस पे अपना रूटीन और जो भी चीज़ें मैं कर रही हूँ वो सब कुछ वहाँ पर शेयर करती हूँ। करेंटली वहाँ पर प्रेगनेंसी रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करती हूँ, प्लस वहाँ पर मैं fitness related videos, product reviews and motivational content भी शेयर करती हूँ। तो ये सारी चीज़ें आपके ज़रूर काम आएंगी, इसलिए मेरे उस चैनल को भी SUBSCRIBE करना ना भूलें, लिंक मैंने ऊपर दे रखा है। So guys, hair removal cream जो है वो आ, हम बहुत सारे लोग जो हैं वो यूज़ करते हैं to remove unwanted hair from the body. तो आ, ये जो प्रोसेस है, ये जो मेथड है बेसिकली, ये बहुत ही पेन फ्री है, इसमें पेन नहीं होता है, कट नहीं लगता है, तो इस तरीके की प्रॉब्लम्स नहीं आती है। बहुत ही आसानी से कोई भी एज ग्रुप या कोई भी पर्सन इसको यूज़ कर सकता है। तो इसलिए बहुत सारे लोग हेयर रिमूवल क्रीम आज भी यूज़ करते हैं टू रिमूव अनवांटेड हेयर। लेकिन जो चीज़ हम नॉर्मली यूज़ करते हैं, अगर उसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स हमारी बॉडी में होते भी है तो हमारी बॉडी उससे कोप अप कर जाती है, इतनी स्ट्रॉन्ग होती है कि उन साइड इफ़ेक्ट्स को उतना ज़्यादा हावी नहीं होने देती है। लेकिन जब हम प्रेगनेंसी की बात करते हैं तो हमारी बॉडी एक्स्ट्रा सेंसिटिव हो जाती है टुवर्ड्स एनी इन्फेक्शन या फिर कोई भी हार्मफुल इफेक्ट जो है वो हमारी बॉडी को बहुत ही ईजिली अफेक्ट कर सकता है। तो इसीलिए कोई भी मेथड या कोई भी ऐसी नई चीज़ ट्राई करने से पहले थोड़ा सोचना पड़ता है कि वो हमें किस तरीके से बेनिफिट देगा या फिर हार्म करेगा। तो वही चीज़ है ये हेयर रिमूवल क्रीम के बारे में, यानी कि वीट की हम जो बात कर रहे हैं। ये वैसे तो यूज़ करना सेफ़ है, बट अगर आप नॉर्मली जैसे दो टाइप के लोग हैं, एक जिन्होंने कभी यूज़ नहीं किया, एक जो रेगुलर यूज़ करते आए हैं बिफोर देयर प्रेगनेंसी. तो अगर आपने प्रेगनेंसी के पहले से हमेशा यूज़ किया और आपकी बॉडी को ये सूट किया है तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि प्रेगनेंसी में भी आपको ये उतना ही अच्छे से आपकी बॉडी इस पर रिस्पॉन्स करे या आपको सूट करे। तो इसीलिए सेकेंड ट्राइमेस्टर में मैं आपको बोलूँगी कि आप इसको एक बार ट्राई कर सकते हो। अगर आपने कभी यूज़ नहीं किया है और आप सोच रहे हो कि प्रेगनेंसी में कोई रिस्क लेने से अच्छा है कि मैं ये वाला मेथड चूज़ करूँ, तो भी आप सेकेंड ट्राइमेस्टर में इसको एक बार ट्राई करके देखें कि आपके लिए कितना कंफर्टेबल है कि नहीं, आपकी बॉडी को सूट हो रहा है कि नहीं, तो वो सारी चीज़ें चेक कीजिए सेकंड ट्राइमेस्टर में। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में मैं इसको प्रेफर नहीं करती हूँ, लास्ट ट्राइमेस्टर में तो बिल्कुल प्रेफर नहीं करती हूँ कि इन केस अगर आपने कभी यूज़ नहीं किया है इन दैट सिनेरियो, क्योंकि आपकी बॉडी कैसे रिस्पॉन्ड करेगी, तो फर्स्ट और लास्ट में ट्राइमेस्टर में हम कोई तरीके का रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, तो इसीलिए सेकेंड ट्राइमेस्टर में आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। अब बात करते हैं कि इसमें केमिकल्स होते हैं तो ये सेफ़ है कि नहीं है। तो ये केमिकल तो होते ही हैं, उसी वही केमिकल रिएक्ट करते हैं जिसकी वजह से हमारे हेयर्स जो है वो हम रिमूव कर पाते हैं, तो केमिकल्स तो हैं ही। तो अब आ, मतलब ऐसा कहा जाता है कि जो भी इसमें केमिकल्स हैं आप अपनी स्किन पे उसको लगा रहे हो, दस मिनट के लिए छोड़ रहे हो, तो ये आपकी स्किन थोड़ा केमिकल तो अब्जॉर्ब करती ही है, तो वो इनडायरेक्टली हो सकता है कि आपके बच्चे को हार्म करे। ऐसा कोई प्रूवन नहीं है, ऐसा हंड्रेड परसेंट नहीं है, बट चांसेस होते हैं कि हाँ अगर स्किन ने अब्जॉर्ब किया तो वो हो सकता है कि बेबी को हार्म करे, हो सकता है ना करे, ये चीज़ें हैं। बट इतना ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। मेन फ़र्क जो पड़ता है ना, जब आप ऐसी चीज़ें यूज़ करते हो, ब्लीच है या फिर हेयर रिमूवल क्रीम है या जो भी है, इनमें एक पंजेंट सी एक स्मेल होती है, वो स्मेल आप जितना इनहेल करते हो ना वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है बेबी को या आपको, वो मतलब उससे बचने की ज़रूरत है। तो जब भी आप यूज़ करते हो हेयर रिमूवल क्रीम तो ओपन एरिया में यूज़ करो, खिड़की विड़की खुली हो, ताकि हवा के फ्लो से जो भी उसकी फ्यूम्स है, जो भी उसकी उसमें से महक आ रही है, वो सारी चीज़ें बाहर चली जाए और कम से कम केमिकल को आप इनहेल करो। तो ये एक चीज़ रख, ध्यान रखने वाली चीज़ है कि आप आ, उसको इनहेल ना करें। केमिकल जो स्किन पे लग रहा है वो उतना ज़्यादा हार्मफुल नहीं होता जितना आप इनहेल करते हो वो हार्मफुल होता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। हाँ, एक तो आपने एक्सपेरिमेंट कर लिया, उसके बाद आपको स्मेल से बचना है। एंड थर्ड चीज़ ये है कि हाँ, जब भी प्रोडक्ट यूज़ करें तो अच्छे ब्रांड का यूज़ करें, उसमें देखें कि कम से कम केमिकल्स हों एंड uh, साथ में इंस्ट्रक्शंस जो दिए हैं वो उसके हिसाब से ही आप अप्लाई uh, करें। ऐसा नहीं है कि पंद्रह मिनट बीस मिनट छोड़ दिया, अगर दस मिनट लिखा है तो दस मिनट से ज़्यादा मत छोड़िए, क्योंकि अगेन आपकी बॉडी सेंसिटिव है तो वो रिएक्ट कर सकती है। कई बारी हेयर रिमूवल मेथड जो होता है उसमें जो स्किन है वो अगर अच्छे से काम नहीं किया, आपकी स्किन को सूट नहीं किया, तो आपकी स्किन पे वहाँ पर रैशेज़ वगैरह हो सकते हैं, दाने हो सकते हैं, रेडनेस हो सकती है। तो इसीलिए मैंने आपको कहा कि आप सेकेंड ट्राइमेस्टर में अगर ट्राई करते हो तो उस वक्त बॉडी थोड़ा सा इम्यून सिस्टम या थोड़ा सा जो बॉडी की सेंसिटिविटी है वो कम होती है, तो आपकी बॉडी जल्दी हील हो जाती है, जल्दी रिकवर। बट ये चीज़ अगर लास्ट में होती है ना, लास्ट ट्राइमेस्टर में एट नाइन मंथ में, तो बहुत ज़्यादा वो बढ़ जाती है, सही हीलिंग प्रोसेस जो है वो स्लो हो जाती है। तो इसलिए इस चीज़ का आप ध्यान रखिए। पहले चाहिए तो थोड़ा सा पैच टेस्ट थोड़े से एरिया में ही करके देखिए, सो that कि अगर कुछ प्रॉब्लम होती है तो थोड़े से एरिया में ही होगी, और अगर सूट कर जाती है, तो फिर आप आराम से इसको यूज़ कर सकते हो। तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। बट येस, एप्लीकेशन किस तरीके से करना है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक तो आपको सिर्फ आउटर एरिया जो है ना वहाँ पर ही इसको यू, यूज़ करना है, आपके वजाइनल के इंटरनली ये चीज़ ना चली जाए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। क्रीम वगैरह है कि अगर थोड़ा सा भी इंटरनली जाएगी तो फिर बहुत ज़्यादा एडवर्स इफेक्ट हो सकते हैं, इसलिए ऊपर ऊपर से आप इसको यूज़ करें। एकदम बोलते हैं ना फिनिश्ड क्लीन क्लीनिंग जो है ना वो आप मत करो। फिनिश्ड मतलब एकदम एकदम क्लीन होना चाहिए, एकदम साफ़ होना चाहिए, ऐसा ज़रूरी नहीं है। जस्ट इन्फेक्शन को, स्वेटिंग और ये सारी चीज़ों से बचने के लिए आप वहाँ पे हेयर रिमूव कर रहे हो तो एट्टी परसेंट भी रिमूव हुए तो चलेगा। तो इसीलिए ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा फिनिश्ड लुक के लिए आप पूरा मतलब इतना डीप में कर दो कि वो स्किन के या वजाइना के अंदर चली जाए, क्योंकि अगर वहाँ चली गई तो फिर ये आपको हार्म हार्म कर सकती है। तो इसीलिए ऊपर ऊपर से ही इसको यूज़ करें, इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। और अच्छे से बैठ करके एक प्रॉपर जगह पर आपकी सीटिंग जो है वो कंफर्टेबल होनी चाहिए, एयरी प्लेस होनी चाहिए, आप यूज़ करें। और जैसे आपका लास्ट ट्राइमेस्टर चलता है, बम्प आपका थोड़ा बड़ा हो जाता है तो आपके लिए थोड़ा मुश्किल भी होता है अकेले कर पाना, तो आप चाहे तो अपने किसी फ्रेंड की या हस्बैंड की या किसी और एक्सपर्ट की भी हेल्प ले सकते हो ये करने में। लेकिन आप ध्यान रखो कि आपका बॉडी पोस्चर सही हो, आपकी बॉडी कहीं you know stable रहे, तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। केमिकल्स अंदर ना जाए, ये भी आपको ध्यान रखना है। और प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस यूज़ कीजिए, अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट यूज़ कीजिए। अगर आप ये सारी चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो डेफिनेटली आप वीट या फिर किसी भी अच्छे ब्रांड का हेयर रिमूवल क्रीम यूज़ कर सकते हैं बिफोर डिलीवरी अपने वजाइना को क्लीन करने के लिए। आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा और शेयर भी कीजिएगा ज़रूरतमंद लोगों के साथ। एंड चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए फॉर मोर सच वीडियोस। मैं मिलती हूँ आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.